Hello friends, welcome to Anupam Creations. कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ, जिसको कि मैंने डबल कलर में बनाया है। ये फोर फंदों की डिज़ाइन है, इसलिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जब हम फंदे डालेंगे वो फोर के मल्टीपल्स में डालेंगे और टू फंदा एक्स्ट्रा रखेंगे। यहाँ मैंने फोर्टीन फंदे डाले हैं, टू रो का बॉर्डर बना है जो कि दोनों ओर से उल्टे उल्टे फंदों से बनाया गया है। वैसे तो ये डिज़ाइन फोर रो की ही है, लेकिन जब हम इस डिज़ाइन को दूसरी बार बनाते हैं तो डिज़ाइन की जगह चेंज कर देते हैं, इसलिए ये एट रो की डिज़ाइन हो जाती है। आप चाहे तो इसे फोर रो रिपीट डिज़ाइन ही बना सकते हैं। इस डिज़ाइन में एक कलर के ऊन की टू रो ही बनाई जाती हैं। अब हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। डिज़ाइन की फर्स्ट रो जो कि राइट साइड से है, दो फंदे हम स्लिप कर लेंगे और इसके बाद के दो फंदे हम दूसरे कलर से सीधे बुन लेंगे। फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर दो फंदे सीधे बुन लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। दो फंदे स्लिप करने हैं और दो फंदे सीधे बुनने हैं। लास्ट में हमारे पास दो फंदे बचेंगे जिनको कि हम स्लिप कर लेंगे, इस तरह से स्लिप कर लेंगे। इस तरह से हमारी डिज़ाइन की फर्स्ट रो राइट साइड से पूरी हो जाएगी। हम डिज़ाइन की सेकंड रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। जो फंदे हमने स्लिप किए हैं उनको स्लिप कर लेंगे, उनको पीछे ले जाएंगे और जो फंदे हमने बुने हैं उनको हम सीधा बुन लेंगे। दो फंदे हमने बुने हैं उनको सीधा बुन लेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे। स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करेंगे, फिर उनको पीछे करेंगे और बुने हुए फंदे जो हैं दोनों, उन दोनों को सीधा सीधा बुन लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करना है और बुने हुए फंदों को बुनना है। अब हम डिज़ाइन की थर्ड रो पर हैं जो कि राइट साइड से है। उनका कलर हम चेंज कर देंगे। इस रो में हम क्या करेंगे ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा जो है उसको हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद ये जो हमारे दो बुने हुए फंदे हैं उन दोनों फंदों को हम क्या करेंगे, ये फंदा जो है पहला वाला, जो दो बुने हुए फंदे उनमें जो पहला फंदा है उसको हम पहले बुन लेंगे इस तरह से, और उसके पहले जो फंदा है उसको हम बाद को सीधा बुनेंगे। दोनों ही फंदे सीधे बुने जाएंगे, लेकिन पहले सेकंड नंबर का फंदा बुना जाएगा, बाद को फर्स्ट नंबर का बुना जाएगा। जिस तरह से हम केबल बनाते हैं उस तरह से हम केबल बना रहे हैं यहाँ पर। अब क्या करेंगे, इन दोनों फंदों में ये जो ये फंदा है इसको बाद को बुनेंगे और इस वाले फंदे को पहले बुनेंगे और दोनों को सीधा बुनना है, लेकिन ये आगे से नहीं पीछे से सीधा बुना जाएगा ये फंदा। ये इस तरह से हम सीधा बुन लेंगे और फिर आगे वाले फंदे को आगे से सीधा बुन लेंगे। इस तरह से ये केबल की तरह बन जाएगा। फिर इसी तरह करेंगे, इस सेकंड वाले फंदे को पहले बुन लेंगे हम आगे से सीधा, फिर फर्स्ट वाले फंदे को सीधा बुनेंगे और इन दोनों में पहले पीछे वाले सेकंड वाले फंदे को पीछे से, ये पीछे से सीधा बुनेंगे और फिर आगे वाले फंदे को आगे से सीधा बुनेंगे। इस तरह से बिना उतारे हुए फंदा हम केबल की तरह बना लेंगे। ये कली खिली हुई कली की तरह वी शेप में बन जाएगा। डिजाइन की फोर्थ रो पर हैं जो कि बैक साइड से है। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और इसके बाद के सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बिन लेंगे। मेन डिजाइन जो है वो हमारी थर्ड रो में ही पड़ती है, इसलिए उस रो को हमें बहुत ध्यान से बुनना है और फोर्थ रो तो हम आंख बंद करके आसानी से बना सकते हैं। हम डिजाइन की फिफ्थ रो पर हैं। फिफ्थ रो जो है वो हम ये जो हमने डिज़ाइन बनाई है उन्हीं फोर रो को रिपीट करके ही बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर हम जगह चेंज कर देंगे। पहले हमने ये पहला और दूसरा फंदा स्लिप किया था, इस बार हम पहला और दूसरा फंदा स्लिप नहीं करेंगे, इन दोनों फंदों को बुन लेंगे। तो पहला फंदा हम बुन लेंगे सीधा और दूसरा फंदा बुन लेंगे सीधा, और जो दो फंदे हमने बुने थे उन दोनों फंदों को स्लिप कर लेंगे। जैसे हमने पहले फोर रो डिजाइन की बनाई थी उस वैसे ही बनाना है, बस डिजाइन की जगह चेंज कर देनी है। इस तरह से पूरी रो हम बनाते चले जाएंगे। दो फंदे बुनेंगे और दो सीधे और दो फंदे हम स्लिप करते चले जाएंगे। हम डिजाइन की सिक्स रो पर हैं। ये सेकंड रो की तरह बनेगी। जो फंदे बुने हुए हैं उन दोनों फंदों को हम बुन लेंगे सीधा और उसका ऊन आगे करके जो स्लिप किए हुए फंदे हैं उनको स्लिप कर लेंगे। फिर उन पीछे करेंगे, बुने हुए फंदे सीधे बुन लेंगे और फिर ऊन अपनी तरफ करके स्लिप किए हुए फंदे स्लिप कर लेंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। अब हम डिजाइन की सेवन्थ रो पर हैं जो कि थर्ड रो की तरह बनाई जाएगी। इसमें ही मेन डिजाइन है। क्या करेंगे, पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे दूसरे कलर से। अब इस फंदे की और इस फंदे की, इन दोनों फंदों की केबल एक बनेगी, इधर से ये केबल बनेगी। तो इस फंदे की केबल बनाने के लिए हम क्या करेंगे, पहले पीछे वाला जो फंदा है ये इसको हम सीधा बुन लेंगे ये, और फिर आगे वाले फंदे को हम सीधा बुनेंगे, क्योंकि ये सेकंड वाली केबल है इसलिए फर्स्ट वाली केबल इस पहले होती है और सेकंड वाली केबल बाद को होती है। तो ये सेकंड केबल बनाई है वो इसलिए इस तरह से बुनेंगे। अब हम इन दोनों फंदों को बुनेंगे। पहले ये आगे वाला फंदा सीधा बुन लेंगे ये, और इसके बाद यानी सेकंड नंबर का फंदा पहले बुनेंगे और फर्स्ट नंबर का फंदा बाद को, दोनों ही सीधे बुने जाएंगे और इस तरह से बनाए जाएंगे। अब इसमें क्या करेंगे, पीछे वाला फंदा पहले बुनेंगे और आगे वाला फंदा बाद को बुनेंगे। इस तरह से पूरी रो हमें बनानी है। जो केबल की शुरुआत होती है पहली वाली केबल में सेकंड वाले फंदे को पहले बुनते हैं आगे से सीधा, ये सेकंड वाले फंदे को आगे से सीधा पहले बुनते हैं, फिर फर्स्ट फंदे को आगे से सीधा बुनते हैं और दूसरी केबल में पीछे वाले फंदे को पहले बुनते हैं सीधा पीछे से और आगे वाले फंदे को बाद को बुनते हैं सीधा। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। अब हम डिजाइन की एट्थ रो पर हैं, जो कि डिजाइन की लास्ट रो है। पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे और इसके बाद के सारे फंदों को उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये डिजाइन की लास्ट रो है, बैक साइड से है। मैं एट रो पहले बना चुकी थी, एट रो अभी आपके सामने बनाई है। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है, बहुत ही सरल डिज़ाइन है, इसे बिगनर्स भी आसानी से बना सकते हैं और ये इतनी खूबसूरत डिज़ाइन है, इसे आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट जैसे कार्डिगन, जैकेट, कोटी, शॉल किसी में भी आसानी से डाल सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आती है, इस डिज़ाइन को बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आप इसे लाइक करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। फ्रेंड्स, यहाँ तक पहुँचने में आप सभी ने मुझे भरपूर सहयोग दिया है और भरपूर प्यार भी दिया है। मैं चाहती हूँ कि आपका ये सहयोग और प्यार आखिर तक बना रहे, जिससे कि मैं आपके लिए रोज़ ही एक नई और अच्छी सी डिज़ाइन लेकर के आ सकूं। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स कल एक नई डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।